नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनवारी वरकर्स का पोशन ट्रेकर एप की एक और महतोपून वीडियो में तो बहनों पोशन ट्रेकर एप में 20.6 का न्यू अपडेट आया हुआ था जिसके बारे में हमने आपको कल के वीडियों बताया था कि पोशन ट्रेकर एप में क्या क्या चेंजिस किये गए हैं तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पोशन ट्रेकर एप में जब आप किसी गर्भवाती महिला को धात्री महिला में माइग्रेट करेंगे तो उसके लिए 20.6 का जो अपडेट आया है उसमें कुछ चीजियों को चेंज कर दिया गया है अब नए तरीके से आप लोगों को गर्भवाती से धात्री महिला में ट्रांस्फर करने हैं साथी साथ आप जब गर्भवाती महिला का जो बच्चा है वो लाइक कर दिजेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो चलिए सुरू करते हैं आज की ये वीडियो जैसे कि सबसे पहले हम लोग पोसं ट्रेकर एप में बेनिफिसरी वाली केटेगरी को ओपन करेंगे जैसा कि यहां पे हम किसी करना है तो यहां पर हम लोग को प्रकार से कर सकते हैं तो देखिए यहां पर आप लोग को पहले बता दे कि किस प्रकार से आप लोग को ट्राण्फर करना है गर्भाती सधातिरी महिला में क्या क्या चीज़े आप लोग को फिल करनी है तो यहाँ पर जिस भी गर्भाती महिला को ट्रांसफर करेंगे उसका नाम यहाँ पर सो हो जाएगा यह आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा प्रेग्नेंसी मौन्थ कितने मौन्थ की व हुआ है उसका डेट आव लोग यहाँ पर फील करना है उसके लिए यहां पर आप लोग को कैलेंडर का ओप्षन देखने को मिलें जाएगा यहां पर कलिक करेंगे और जिस दिन बच्चे का जन हुआ है उस तारीक को यहां से सिलेक्ट करेंगे और ok पे किली कर देंगे उसके बाद आपसे यहां पर पूछ रहा है place of delivery मतलब कि कहां पर बच्चे का जन हुआ है घर पे हुआ है यहां पर अधर हुआ है तो जो भी है आप लोग यहांपे सिलेक्ट कर लेंगे उसको यहाँ पर फिल करना है उसके बाद यहाँ पर बच्चे का जनुम के समधिय parks चितना है वह यहाँ पर फिल करना है और यह सारी चीजे डालने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड वाला जो option है इसका किलिक कर देना है यहाँ पर आपको बच्चे का डिट्याल भढ़ना होगा तो जैसे कि यहाँ पर हम आपको example के तोर के समझाते हैं किस प्रकार से आप लोग को भढ़ना है जैसे वहाँ से आप लोग transfer करेंगे तो यहाँ पर बच्चे का आई उसका आधार नमबर नहीं आए तो आप लोगो करना क्या है यहाँ पे यस वाले पर किली करेंगे तो यहाँ पे बच्चे का आधार हईड हो जाएगा यूशे कुल अफ मदर यानि कि माता का आधार नमबर देखने को मिल जाएगा और लेडी वहाँ पर फिल हुआ यहां पे उसके बाद बच्हे सलेक्ट में और house रहेंगा इंक झेल कोशियान इसे आप एउसके बाद भी चंब करना क्या है कि यहां पर सेलेक्ट कीरिश रहे हैं उसके बाद यहां पर सन्सक्वान करने दों वघा भणव है उनस्ने शीलेग्ट बहाँ करेंगे तो यहां पे आप लोग का आटोमेटिक भरा हुआ मिलेगा ठीक है और उसके बाद यहां पे रहाई या टेंपरेरी तो आप यहां पे पर्मानेंट सेलेक्ट कर सकते हैं और यहां पर समिट वाले ऑफशन पेक्रिक करेंगे तो आपका जो है कि तरीका रहने वाला है विफिलहाल तो इस परकार से आप लोग cette है अब हम बत्ते हैं अगर कि अगर आपको की और नींटी मज inयला का यही टियूए बंशाफर तो उसके लिए आपको करना क्या है? तो जैसे कि यहाँ पर pregnant woman पर click करेंगे और यहाँ पर किसी गर्भाती महिला के टेगरी पर click करेंगे और यहाँ पर migrate to lactating mother वाले option पर click करेंगे ठिक है? जैसे कि आप लोगो को पुडाने वाले version में यहाँ पर जो still worth, miscarriage, abortion का जो option देखने को मिला था वो option आप लोगो को अब यहाँ पर देखने को मिलेगा to enter miscarriage, abortion और still worth details तो यहाँ पर आप लोगो को click करना है अगर किसी कारण वास, किसी गर्भाती महिला का जो है कि miscarriage हो जाता है, ठिक है? तो यहाँ पर आप लोगो क्या करना है, अगर miscarriage होता है, तो miscarriage वाले पर किलिक करेंगे अब versions होता है, 20 weeks के अंदर, तो यहाँ पर यह किलिक करना है, ठिक है उसके बाद यहाँ पर बच्चा अगर मिर्थ पैदा होता है, तो यह वाला option select करेंगे और submit कर देंगे, तो लभार्थी यहाँ से आपका portion tracker app से हट जाएगा, ठिक है? तो इस परकार से अब नए update में आप लोगो को जो भी गर्भवती मुईला है, उनको यहाँ से आप लोग migrate कर सकते हैं तो आई होप आप लोगो को आज की वीडियो पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लोग ज़्यादा ज़्यादा लाइक कीजिए, यदि चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके, घंटी के वेलोटिफिकेशन दबाने के बाद, आल का बटन जरूर सेलेक कीजिएगा, तो मिलते हैं फिर किसी नए टपिक नई जनकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद!